आगे बढ़ते हुए एवीपियस न्यूस टीम ब्लॉक ठाकर द्वारा इस्थित मलपूरा लक्ष्मिपूर गाउं पहुंची लगबग 5000 की अबादी वाली यह ग्राम पंचायत जिला मुख्याले से 60 किलोमीटर तो वहीं ब्लॉक से इस ग्राम पंचायत की दूरी मातर 6 किलो में है वर्तमान प्रधान आमना बेगम की इस ग्राम पंचायत में कुल वोटरों की संख्या लगबग 250 है तो वहीं राशनकाल धारकों की संख्या 550 नजर आती है विद्वा पैंशन व्रद्धा पैंशन वा विकलांग पैंशन के योजना के अंतरग्रत सभी लाभारतियों क को प्रत्धान द्वारा लाब महया कराया रहा है वर्तमान समय में प्रत्धान द्वारा 10 सडकों का कराये गया है वहीं पषपण विवस्ता बदहाल सीध नजर आई वहीं ग्राम प्रधान प्रतिनिधी ने एवीपीस न्यूस्टीम के माध्यम से केन सरकार वा राज्य सरकार से मांग की कि जल से जल उनके गाउं में सड़क का निर्मार करवाएं जिससे ग्रामीडों को गढ़े मुख सड़कों से निकलने म सुवधा प्रदान हो सके साथ ही साथ हुन्होंने बीस और आवासों की भी मांगी है इसी के साथ एक अस्पताल वह पंचायद घर की मांग के लिए उन्होंने किये वह गोंई ग्रामीडों ने बताया कि गाउं में पानी की निकासी की व्यवस्ता ठीक है लेकिन गाउं सेवाइं बदहाल स्टिटी में नजर आती है अश्यद अहमद और ग्राम पंचाद मलपाला शीपर और ग्राम पंचाद में जो पैसा आता है वो बहुत कम आता है और छेतर फिल ग्राम पंचाद करीब पांच साथ किलो मीटर की दूरी का है हर जागा तो हर आदमी कहता हमारा विकास हमारा विकास पैसा थोड़ा आता है अब सरकार ने के अगर आप मेरे हैं चार प्राइमरी एस्कूल और एक जूनियर अब जूनियरों में हम काम कराते रहें प्राइमरी में करावा़ना तो पूरे पांच साल निकल जाएंगे तीन साल जो हमारे बाकी हैं पूरे इस प्रदान जी जो आप रास्ता देख रहे हैं यहां पहले बहुत कीचड गंदगी रहती ती जिनके नालिया बगरा सारी टूटी वी थी जिससे ग्राम बास्यों को नेलने बहुत ज्यादा दिक्कत होती थी अब ही जो हमारी प्रदान जी, मोजुदा प्रदान जी है वो बिना किसी भेध भाव के सारे गउन में काम बहुत अच्छी दरह से करा रहे हैं और यह रास्ता भी इनहीं के दुआरा बनायका है और रियास्तानी इसके लावे भी वाकी कई रास्ते ऐसी हैं जहां लोग बहुत ज़्यादा प्रेसानिया आती थी और प्रिधान जी की वज़े से आज सभी लोग आराम से रह रहे हैं निकलने वोड़ने में कोई दिक्कत नहीं हो रही है